महिला नेत्री को मिल सकती है प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष की कमान। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, आपके साथ मैं हूँ नम्रता बुंदेला। MP News के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश में बीजेपी ने जहाँ प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर विष्णु दत्त शर्मा के नाम पर मुहर लगाई, तो अब मध्य प्रदेश में कांग्रेस भी सक्रिय हो गई है। जी हां, प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंपने के लिए इस बार कांग्रेस किसी महिला के नाम पर मुहर लगा सकती है, ऐसी सुगबुगाहट अब राजनीति के गलियारों में चल पड़ी है। हमारे संवाददाता राहुल इस वक्त हमसे जुड़े हैं। राहुल, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जहाँ दिल्ली और हरियाणा में जहाँ महिलाओं के नाम पर प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंपी गई है, महिलाओं के नाम पर मुहर लगाई गई है, तो अब वहीं मध्य प्रदेश में भी किसी महिला का नाम प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर सामने आ सकता है। इस बात में आखिर कितनी सच्चाई है?
देखिए नम्रता, बिल्कुल सही बात कही कि विष्णुदत्त शर्मा के नाम पर मुहर लगने के बाद अब कांग्रेस खेमा भी सक्रिय हो गया है। इसी कड़ी में अगर देखा जाए तो सुगबुगाहट इस बात की तेज हो गई है कि इस बार किसी महिला को कमान मिल सकती है। जी हाँ, इस बात में सच्चाई है और कितनी सच्चाई है इस बात की तफ्तीश करने के लिए यदि हम हाल ही में लिए गए कांग्रेस के निर्णयों पर ध्यान देखें तो कहीं ना कहीं हमें इस बात का इशारा भी मिलेगा और इस बात में कितनी सच्चाई है उसका भी मायना कहीं ना कहीं निकलते हुए नजर आएगा। हम बात कर रहे हैं दिल्ली की, जहां पर अलका लांबा को मौका दिया गया है। वही अलका लांबा जो पिछले चुनाव में हार चुकी है, लेकिन जो उनकी नेतृत्व क्षमता है, जिस तरीके से वो अग्रेशन होकर या यूं कहें कि एक अटैकिंग पॉलिटिकल पॉलिटिकल एरा से निकलने वाली एक महिला है, अटैकिंग पॉलिटिक्स के लिए जानी जाती है। मुझे लगता है कि इसी इसी को मद्देनजर रखते हुए कांग्रेस ने दिल्ली जैसी जगह पर, जहां पर कांग्रेस पूरी तरह से समाप्ति की कगार पर है, उसको फिर से जिंदा करने के लिए अलका लांबा के नाम पर मुहर लगी है। वहीं अगर हरियाणा की बात करें तो कुमारी शैलजा पर विश्वास जताया है। इसी तर्ज पर अब देखें कि मध्य प्रदेश में भी इस बार महिला नेत्री को मौका मिल सकता है। इस तरह की राजनीतिक गलियारों में जो चर्चाओं का बाजार है वो गर्म हो चुका है और ये तमाम जो राजनीतिक पंडित हैं इस बात का भी अंदाजा लगा रहे हैं कि इस बार जो है कांग्रेस किसी महिला नेत्री के नाम पर मुहर लगा सकता है। और मैं आपको बताना चाहूंगा, ऐसा इसलिए है कि आप देख सकते हैं कि बीते दिनों जो बयानबाजियां सामने आ रही है उससे तो यही साफ होता है कि किसी पुरुष को अध्यक्ष बनाने को लेकर कांग्रेस में दो गुटों में बढ़ सकती है। हालांकि तीन गुटों में फिलहाल कांग्रेस बढ़ती भी नजर आ रही है प्रमुख तौर पर, लेकिन जिस प्रकार की बातें आ रही कि यदि किसी महिला का नाम आगे नहीं किया गया तो निश्चित तौर पर गुटबाजी चरम पर होगी, जिससे सरकार को खासी you know दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। फिलहाल कमलनाथ सरकार बड़े ही सूझबूझ तरीके से जो ड्रामेबाजी पिछले दिनों हुई है, सिंधिया खेमा और कमलनाथ का खेमा एकदम आमने सामने था, मुझे लगता है कि एक पूरा विश्लेषण किया गया है और प्रदेश प्रभारी दीपक बावरिया ने भी इन इन दोनों के बीच का कोई रास्ता निकालने के लिए महिला कांग्रेस अध्यक्ष बनाने को लेकर सुगबुगाहट तेज कर दी है। और जहां तक राजनीतिक सूत्रों की माने और विश्वसनीय सूत्रों की माने तो एक नाम सामने आ रहा है, नाम है अर्चना जायसवाल। जी हां, इंदौर से ताल्लुक रखने वाली अर्चना जायसवाल का नाम इस फहरिस्त में सबसे आगे चल रहा है। लंबा राजनीतिक अनुभव रहा है, महिला कांग्रेस में भी अध्यक्षा पद पर रही है, तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि खासा अनुभव है। वहीं अगर हम बात करें तो कमलनाथ खेमा भी पसंद करता है, यानी साफ तौर पर अगर अभी फिलहाल सियासी समीकरण देखें तो अर्चना जायसवाल कहीं ना कहीं इस रेस में सबसे आगे चलती हुई नजर आ रही है।
जी बिल्कुल, तो जहां अनुभव के तौर पर अर्चना जायसवाल का नाम सामने आ रहा है, वहीं अगर बात हम अनुभव, अनुभवी चेहरे की करें तो अर्चना जायसवाल इसमें कहीं ना कहीं प्रदेश अध्यक्ष की कमान उनको सौंपी भी जा सकती है, ऐसी कवायद अब लगाई जा रही है। लेकिन राहुल, इसके आगे एक सवाल और यहाँ पर सामने आता है कि आखिर क्यों कांग्रेस को किसी महिला नेत्री के नाम पर मोहर लगाने की जरूरत पड़ रही है? क्या इसके पीछे कोई रणनीति है कांग्रेस की? अगर वो रणनीति है तो वो आखिर क्या रणनीति हो सकती है जो इस बार महिला नेत्री के नाम पर कांग्रेस मोहर लगाने की सोच रही है, और इस बात का आखिर कांग्रेस को कितना फायदा और कितना नुकसान हो सकता है?
देखिए नम्रता, बिल्कुल आपने सही कहा कि हर राजनीति में हर चाल फायदा और नुकसान देखकर चली जाती है और इस सियासी बिसात पर जो चाल चली जाती है वो तमाम चालें होती हैं, वो सूझबूझ कर चली जाती है। मुझे लगता है कांग्रेस इस बार किसी महिला कांग्रेस कप्तान बनाने को लेकर तैयारी कर रहा है और इसी फहरिस्त में एक और नाम जो पीछे छूट गया था, अगर हम बात करें तो अर्चना जायसवाल और प्रदेश मीडिया प्रभारी शोभा ओझा का भी नाम इस फहरिस्त में है। लिहाजा इन दोनों ही नेत्रियों पर, क्योंकि दोनों ही राजनीति में सक्रिय रही हैं, अगर शोभा ओझा की बात करें तो सरकार की तमाम योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए जो मीडिया प्रभारी की भूमिका होती है, मुझे लगता है कि वो बहुत ही जिम्मेदारी से उस पद का निर्वहन कर रही है, तो निश्चित तौर पर उनकी भी दावेदारी प्रबल होते हुए नजर आ रही है। बात रही, आपका अगला प्रश्न था कि क्या ये रणनीतिक तौर पर कांग्रेस के लिए लाभदायी होगा, क्या नफा क्या नुकसान, तो निश्चित तौर पर अभी बहुत बहुत ज्यादा जल्दबाजी होगी, क्या नफा या नुकसान रहेगा। लेकिन एक बात तो तय है नम्रता कि जिस प्रकार मध्य प्रदेश में कमलनाथ जो है सूझबूझ भरी एक सरकार चला रहे हैं, इस बीच मुझे नहीं लगता कि कोई अस्थिरता की कोई स्थिति बनी हुई है। ऐसे में जब आप सत्तारूढ़ पार्टी होते हैं तो प्रदेश अध्यक्ष कितना मजबूत हो और ना हो, इससे ज़्यादा आवश्यक ये हो जाता है कि मुख्यमंत्री कितना मजबूत है। मुझे लगता है कि सीएम कमलनाथ सीएम के तौर पर एक अच्छा कार्य कर रहे हैं, निश्चित तौर पर एक मजबूत चेहरा है। लिहाजा यदि किसी महिला को, यानी प्रदेश की आधी आबादी का जो नेतृत्व करती एक महिला है, यदि उसको मौका मिलता तो निश्चित तौर पर कांग्रेस के सामने एक फॉर्मूला रहेगा महिलाओं को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने का कि कांग्रेस ने महिला को कमान दी है। जहां बात तो बड़ी बड़ी होती है तमाम सारी पार्टियों में कि महिलाओं को आगे लाने की कवायद हो, महिलाओं को मौका दिया जाए, लेकिन ये देश का दुर्भाग्य है आखिरकार कितनी महिलाएं अभी संसद में हैं, कितनी महिलाएं प्रदेश में तमाम जो बड़े पद हैं उन पर हैं और कितनी महिलाएं जो पार्टी का नेतृत्व कर रही। तो निश्चित तौर पर कांग्रेस के पास में एक कहीं ना कहीं एक आइडल, एक, एक, एक प्रोफार्मा होगा लोगों को दिखाने के लिए, लुभाने के लिए कि हमने महिलाओं को मौका दिया है। तो निश्चित तौर पर अगर यदि बात करें तो वर्तमान जो हालात है मध्य प्रदेश के कि सरकार कहीं ना कहीं अब स्थिरता की ओर बढ़ रही है, तो मुझे लगता है कि मौका लिया जा सकता है और महिलाओं को सशक्तिकरण, महिला सशक्तिकरण के नाम पर महिलाओं को जोड़ने के लिए कांग्रेस इन महिला चेहरे पर मुहर लगा सकती है। दूसरी बात एक और है नम्रता कि ये जो मध्य प्रदेश में अध्यक्ष को लेकर जो गुटबाजी चल रही है उस पर भी पूर्ण विराम लग जा, लगा जा, लगा जा, लगाया जा सकता है। और फिलहाल मध्य प्रदेश के प्रभारी दीपक बावरिया इसी जुगत में है कि कोई ना कोई बीच का रास्ता निकाला जाए।
जी बिल्कुल, तो राजनीतिक पार्टियां, जैसा कि राहुल ने बताया कि राजनीतिक पार्टियां जो होती हैं वो महिलाओं सशक्तिकरण की बात करती हैं, महिलाओं को आगे लाने की बात करती हैं, कई तरह की योजनाएं वो महिलाओं के लिए बनाती हैं, लेकिन महिलाओं को आगे लाना ये वाकई में जो ज़मीनी स्तर पर है ये सच नहीं देखा जाता है, क्योंकि हर फील्ड में देखा जाता है कि महिलाओं की संख्या जो है वो कम ही होती है। और शायद इन्हीं आरोपों को दरकिनार करते हुए कांग्रेस पार्टी अब महिलाओं को आगे ला रही है, यहाँ तक कि उन्हें प्रदेश अध्यक्ष कमान महिलाओं के हाथों में सौंप कर वो ये जता रही है कि वाकई में हम सिर्फ दावे और वादे ही नहीं करते हैं, हम वाकई में महिलाओं को आगे लाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। यहाँ तक कि प्रदेश अध्यक्ष तक की कमान हम महिलाओं के हाथों में ही दे रहे हैं, क्योंकि दिल्ली और हरियाणा हरियाणा में तो प्रदेश अध्यक्ष की कमान महिलाओं के हाथों में दी ही जा चुकी है। अब बारी है मध्य प्रदेश की, तो यहाँ पर भी जो सुगबुगाहट है वो तेज हो गई है कि मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष की कमान भी किसी महिला के हाथों में ही जा सकती है। और जैसा कि अर्चना जायसवाल और शोभा ओझा का नाम सामने आ रहा है, अब देखने वाली बात होगी कि इन प्रबल दावेदारों में आखिर किसके नाम पर मोहर लग पाती है। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News टीवी के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।